So hi guys, I hope आप सब लोग बढ़िया होंगे। और आज बहुत इंपॉर्टेंट मैं आपके साथ कुछ डाटा बताने वाला हूं और आपको समझाने वाला हूं फेडरल की जो भी मीटिंग हुई, fomc की जो मीटिंग हुई, उसके अंदर उन्होंने क्या डिस्कस किया जो कि बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है हमारे लिए अगले महीने अक्टूबर एंड नवंबर के मंथ के लिए, जिसकी वजह से हो सकता है हम बॉटम को भी ऑब्जर्व करें जो कि 17,500 को ब्रेक करे। आप में से काफ़ी लोगों ने देखा होगा BTC is trying again and again $18,500, $18,100, $18,900, in zone को बार-बार ब्रेक करने की फिलहाल कोशिश चल रही है और बीटीसी फिलहाल बस मुश्किल से सर्वाइव कर रहा है और $19,100 फिलहाल चल रहा है। आने वाला महीना क्या साइडवेज मूवमेंट रहने वाली है, क्या हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं एक और डंप, उसके बारे में बात करते हैं क्योंकि चार्ट के अकॉर्डिंगली हिस्ट्री बहुत अच्छे से रिपीट कर रही है, जो कि मैंने आपको प्रीवियस वीडियो और उससे एक बार पहले, एक महीना पहले वीडियो में भी बताया था। उसके ऊपर थोड़ा सा मैं और स्ट्रेस देना चाहूँगा। और फेडरल की मीटिंग, fomc की जो मीटिंग हुई थी उसके अंदर क्या डिस्कशन हुआ है उसके बारे में थोड़ा स्ट्रेस देना चाहूँगा, so that we can try to understand the situation कि आने वाले वक्त में क्या हो सकता है और आने वाले वक्त में अगर कुछ ऐसी अनाउंसमेंट हो जाती है तो क्या रिजल्ट उसका हो सकता है, हम उसका कैसे फ़ायदा उठा सकते हैं। चलते हैं सीधा कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर। आपका काम सिर्फ चैनल को सपोर्ट करना और चैनल से जितना ज़्यादा ज्ञान ले सकते हो, जितनी ज़्यादा हेल्प ले सकते हो, लर्न कर सकते हो, ट्राई करो चीज़ों को लर्न करना ताकि नेक्स्ट सीजन के अंदर आप सब लोग इन चीज़ों को अप्लाई कर पाओ और खुद at the peak, near to peak हम एग्जिट कर पाए और नियर टू बॉटम हम एंटर कर पाए। अगर आप ऐसी स्ट्रेटजीज को गेन कर पाए तो you will be making a lot of profit in this crypto market, चाहे मार्केट ऊपर जा रही हो चाहे मार्केट नीचे जा रही हो। तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना, कमेंट बॉक्स में कमेंट करना मत भूलना, मैं जो आपको शोकेस कर रहा हूँ उसके बारे में कमेंट बॉक्स में कमेंट करना बिल्कुल मत भूलना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना वीडियो को मत भूलना। चैनल पे अगर आप आए नहीं तो चैनल के ऊपर सब्सक्राइब बटन को प्रेस करना भी बिल्कुल मत भूलना। चलते हैं सीधा कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर और fomc meeting में क्या हुआ है थोड़ा उसको डिस्कस कर लेते हैं, because this can decide the future on how the crypto market will go and क्या नया bitcoin bottom आएगा कि नहीं, उसी के ऊपर काफी कुछ डिपेंड करने वाला है।
सी गाइस, मैं आपको जो चार्ट्स के अंदर पिछली बार दिखाया था मैंने वीडियो में, थोड़ा बहुत उसके बारे में बात करेंगे, लेकिन उससे पहले fomc की मीटिंग की बात करते हैं। fomc की मीटिंग के अंदर जो अभी ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ सितंबर को हुई, उसके अंदर क्लियरली क्या कहा गया उसके ऊपर हम कुछ बुलेट पॉइंट्स को अगर रीड करें तो उसको हम ट्राई करते हैं। FED rate hike and Powell comments on the outlook for the future increase, यानी कि क्लियर बात करी जा रही है फ्यूचर के अंदर रेट हाइक्स और हो सकते हैं और अगर ये rate hike और कंटिन्यू होते रहते हैं that means कि मार्केट और ज़्यादा क्रैश हो सकती है। सबसे पहली स्टेटमेंट तो ये क्लियर यहाँ पे क्लियरली बोली गई है कि हमारे को इन्फ्लेशन कंट्रोल करने के लिए जो भी एक्शन लेना है हम वो लेंगे, मार्केट के अंदर फिलहाल रिसेशन अगर आता है, मार्केट के अंदर अगर जॉब्स अपॉर्चुनिटी कम होती है, तो भी अभी फ़िलहाल हमारे को rate hike करना पड़ेगा, चाहे मार्केट फ़िलहाल स्लो हो जाए नेक्स्ट ईयर के लिए, लेकिन they don't care about it, because अगर उन्होंने अभी इन्फ्लेशन को कंट्रोल नहीं किया तो थिंग्स will get worst आने वाले टाइम के अंदर। अगर आप यहाँ स्टेटमेंट्स पढ़ेंगे तो क्लियरली लिखा है, Powell says Fed will plan for the worst on shelter inflation, यानी कि सब कुछ किया जाएगा इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए। और क्या किया जाएगा? ऑफ कोर्स वो है rate hike, क्योंकि वो उनके पास एक सबसे इंपॉर्टेंट तरीका है जहां पर रेट जितना हाइक होगा, मैं आपको बारह बता चुका हूं, उतना ज़्यादा लोग जो है कम पैसा लोन के ऊपर लेंगे, वही पैसा उठाएंगे जो कि वो उठा सकते हैं, जितना अफोर्ड कर सकते हैं, जिसको वो उसका इंटरेस्ट रेट वापस भी कर सकते हैं, सिर्फ वही पैसा मार्केट में लिया जाएगा। और जिन्होंने पैसा लिया हुआ होगा उनको ऊपर ज़्यादा इंटरेस्ट रेट बनेगा। उसके अब आगे आने वाले टाइम में क्या होगा उसके ऊपर भी मैं आपको कुछ चीज़ें समझाने वाला हूँ, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। Once inflation starts to go down, people will begin feeling better, said Federal Chair Powell. यानी कि इन्फ्लेशन को अगर हम नीचे ले आए तो धीरे धीरे चीज़ें इंप्रूव होनी स्टार्ट हो जाएगी। 75 बीपीएस जो कि rate hike हो रहा है is right now just feeling like 25 BP, uh, BPS, says Bill Zaux of Brandywine Global. अगर हम पीछे एक और आर्टिकल के ऊपर चलते हैं तो 0.75 हमारा इंक्रीज हुआ है rate hike. वहां पे क्या क्या कहा गया है, बुलेट पॉइंट्स यहाँ पे कुछ लिखे हुए थे। I wish there were a painless way to do that, there is not. ऐसा कोई भी तरीका नहीं है हमारे पास जिसके अंदर लोगों को पेन ना हो, तो हमारे को ये rate hike करने ही पड़ेंगे। People are suffering from high inflation, especially more vulnerable households, Powell said, and they ultimately suffers more for longer if the Fed flinches in the commitment to pulling the price back down. अगर आप इसके और थोड़ा सा नीचे चलते हैं, यहाँ पे कुछ और स्टेटमेंट दी है जिनको मैं थोड़ा बुलेट पॉइंट्स को पढ़ना चाहूँगा। Vice President and Director of Economic Studies Program at, uh, Brookings Institute, that would be very painful. Okay, let us study from here. What they don't want to be doing is halfway fighting inflation now and then backing off and having to do it again when higher inflation expectations have been have become more entrenched. इसका मतलब ये है कि अगर अभी तक हमने देखे है rate hike जो हुए हैं, अगर उसको बीच में वो rate hike करना बंद कर देते हैं तो इन्फ्लेशन अगेन बढ़नी स्टार्ट हो जाएगी। तो there is only one way that they have right now, जाकि जिसको है कि इन्फ्लेशन को कंट्रोल करना है तो rate hike करते जाओ, करते जाओ, करते जाओ, unless and until we start to see inflation going down. अब मैं आपको यहाँ पे अ, अभी जो है 3 से 3.255% तक टोटल इन्फ्लेशन मतलब जो रेट है वो हाइक हो चुका है, जो कि नेक्स्ट टाइम तक शायद 75 बीपीएस आता है तो हम 4% तक पहुंच जाएंगे इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए। अब इसका मतलब है मनी प्रिंटिंग कम हो रही है फिलहाल, मनी प्रिंटिंग कम होगी ना के बराबर होगी और rate hike होगा, लोन कम लिया जाएगा। लेकिन जब इन्फ्लेशन कंट्रोल होगी तो क्या होगा? ऑफ कोर्स जो मनी प्रिंटर है, यानी कि जो मनी प्रिंट होता था, आप देखते थे बार बार मैसेज आते थे हमारे को बॉट्स के ऊपर, यूएसडीटी प्रिंट हुआ, यूएसडीटी प्रिंट हुआ, तो यूएसडीटी बहुत सारा मार्केट के अंदर आएगा। और जब पिछले सीजन के अंदर यूएसडीटी प्रिंट हुआ था तो क्या हुआ था, BTC shooted up like a rocket. तो जहां पे भी इन्फ्लेशन कंट्रोल आनी स्टार्ट हुई, rate hike कम हो जाएंगे, वापसी वो बैक टू जीरो के आसपास आना शुरू हो जाएगा। उसके अंदर एक साल लगेगा, आने वाले टाइम के अंदर छः महीने एक साल लगेंगे, लेकिन जब वो नीचे आने लगेगा, rate hike जो है वो कम होने लग जाएगी, मनी मार्केट के अंदर आने लग जाएगा, यूएसडी मार्केट में आने लग जाएगा, यानी कि यूएसडीटी भी मार्केट के अंदर आने लग जाएगा। तो what will happen, bitcoin and other alt coin will be bought from that money. तो एट the end ये क्लियर मान लो, जब इन्फ्लेशन होती है, जब मार्केट के अंदर रिसेशन आता है, तो इश्यूज होते हैं जो कि अभी चल रही है मार्केट के अंदर। तो ये कब तक चलेंगे? हो सकता है छः महीने, एक साल और ऐसा चले, और 2024 can be even brighter because of all this, because 2023 तक हम पूरा इस चीज़ को शायद कंट्रोल कर जाए। अगर इन्फ्लेशन सब कुछ चीज़ें नीचे आने शुरू हो जाए, जॉब सब कुछ धीरे धीरे इंप्रूवमेंट होनी शुरू हो जाएगी, then what will happen, countries will like to print more USD, जिसकी वजह से यूएसडी को बहुत ज़्यादा प्रिंट किया जाएगा और यूएसडी आएगा मार्केट के अंदर टू पंप द मार्केट, और हमारे को अगला सीजन बुल सीजन ज़बरदस्त दिखाई देगा। मैंने आपको पिछले चार्ट्स के अंदर क्लियरली कहा था और आपको ये फेडरल मीटिंग समझ आ गया होगा। यहाँ पे फेडरल क्लियरली कह रहा है कि हम बार बार rate hike करेंगे जब तक इन्फ्लेशन कंट्रोल नहीं हो जाता। ये सीपीआई डाटा की जो कि कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स है, इसके बारे में बार बार बता चुका हूँ, उसकी डेट्स है। अगला आने वाला है इवेंट अक्टूबर थर्टीन को, जहाँ पे इन्फ्लेशन दिखाई देगी कि कितनी हुई। अब इस इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है सितंबर ट्वेंटी फोर चल रहा है आज, अक्टूबर के अंदर कोई मीटिंग नहीं है, मीटिंग है सीधा first and second of November. ये मीटिंग के अंदर I am expecting कि हंड्रेड बीपीएस तक का भी rate hike हो सकता है, because this is the same time जब सारी मार्केट क्रैश हुई थी, चाहे वो क्रिप्टो की हो चाहे वो स्टॉक की हो। दो हज़ार सत्रह अठारह की अगर हम बात करें, सभी मार्केट मार्केट जो है क्रैश हुई थी। मैंने पिछली बार आपको ये चार्ट के अंदर दिखाया था। दो हज़ार सत्रह की अगर हम बात करते हैं, let us go on this one. two thousand seventeen के अंदर मैंने आपको कहा था, एटीन के अंदर जब बॉटम क्रिएट हुआ था, सिक्स थाउजेंड डॉलर जब चल रहा था, आप see how beautifully it is matching up. मैंने आपको पिछली वीडियो में भी दिखाया। ये देखिए, ये रेंज जो है one time, two time, three time, four time, five time, six time match होती रही, आती रही और फाइनली जाके ये ब्रेक हुई। अगर आप ये देखेंगे तो ये फरवरी से स्टार्ट हुआ, then ये मार्च के अंदर दोबारा ये जोन अटेम्प्ट हुआ, ये जोन दोबारा जून के अंदर अटेम्प्ट हुआ, दोबारा से ये जोन अगस्त के अंदर अटेम्प्ट हुआ, ये जोन दोबारा सितंबर के अंदर अटेम्प्ट हुआ और अक्टूबर के अंदर अटेम्प्ट हुआ और उसके बाद फाइनली ब्रेक डाउन हुआ ग्यारह नवंबर के आसपास। ये सेम डेट है जिस दिन अगला rate hike होना है, first to second of November, यानी कि first week of November we can expect the real crash in the crypto market, जो कि हो सकता है Bitcoin को काफ़ी नीचे ले जाए, because inflation को कंट्रोल करने के लिए यहाँ पे क्लियरली मीटिंग्स में कहा गया है हम सब कुछ करने वाले हैं। तो हो सकता है सेवेंटी फाइव बीपीएस जो कि मार्केट को फॉर श्योर नीचे लेके जाएगा, लेकिन हंड्रेड बीपीएस अगर आ गया तो आप मान के चलना बहुत बुरा होगा। पचास फिफ्टी बीपीएस आने के चांसेस यहाँ पे कम लग रहे हैं, जैसा जिस, जिस वर्ड्स को यहाँ पे पावल ने यूज़ किया है उसके हिसाब से लग नहीं रहा कि 75 बीपीएस से नीचे आने वाला है rate hike नेक्स्ट वाला, जो कि इसको 4% तो फॉर श्योर लेके चला जाएगा, मतलब कि वहाँ पे भी करेक्शन पक्का होगी। अब अगर हम चार्ट के अकॉर्डिंगली देखते हैं तो मैंने आपको दिखाया था सिक्स थाउजेंड डॉलर्स कितने लंबे टाइम तक चलता रहा, और सितंबर का मंथ हमारे को जो क्रैश मिला, ये जो क्रैश हुआ ये यहाँ पे, इसके बाद मार्केट चली थी साइडवेज। सेम थिंग मार्केट में भी हो रही है। आप चार्ट देखो ब्यूटीफुली, हम वही 17,500 को one attempt, two attempt, three attempt. अब सबने यहाँ पे सोचा था कि अब बीटीसी दोबारा नीचे नहीं आएगा, again it happened, fourth attempt, फिर ऊपर चला गया, अगेन अब कभी नहीं होगा, फिफ्थ अटेम्प्ट, सेम सब कुछ हो चुका है। अब मैं मानता हूँ सितंबर का एंड एंड अक्टूबर का पूरा मंथ हम मार्केट को देखेंगे 17,500 से लेके 22,500 की रेंज के अंदर हम रेंज बाउंड होते रहेंगे। नवंबर सेकेंड को आएगी सबसे इंपॉर्टेंट मीटिंग, जिसको आप ध्यान में रख लेना, जिसके अंदर की आपको rate hike होगा 75 से 100 बीपीएस का, जहां पे होगी मार्केट क्रैश। और ये जोन जो हमने पिछले सीजन में तोड़ा था 6000 को, जो कि सारी दुनिया बॉटम कह रही थी, 3100 डॉलर हमने छुआ था, वो जोन छूने का टाइम नवंबर के अंदर और दिसंबर के अंदर हम पहुंच जाएंगे। फिफ्टींथ ऑफ दिसंबर के बाद से मार्केट I will say sideways चल सकती है। और उसके बाद मैंने आपको कहा है six months we will be sitting at three X to four X और whatever price bottom we will create. Exact सब कुछ मैच कर रहा है प्रीवियस हिस्ट्री के साथ। डेट्स भी इनफैक्ट आगे चल के हमारे को क्लियरली दिखाई दे रही है फर्स्ट एंड सेकेंड नवंबर की। जो डाटा कह रहा है वो भी यही कह रहा है, जो स्पीच में कहा गया वो भी यही कह रहा है कि मार्केट को हमें कंट्रोल करना है और उसके लिए हम जो रेट है उसको हम बढ़ाते रहेंगे। उसके बाद आ रही है next meeting thirteen and fourteen of December, जहां पे हो सकता है, मैंने आपको कहा थर्टीन एंड फोर्टीन दिसंबर के आसपास अगर हम पिछले चार्ट को देखें तो नियर अबाउट मार्केट ने बॉटम क्रिएट किया था फोर्टीन दिसंबर के आसपास, और उसके बाद मार्केट थ्री थाउजेंड से चली गई थी forty five hundred dollar, forty fifty percent की रिकवरी हुई थी। यानी कि अगर हम दस हज़ार के आसपास चले जाते हैं इस रेंज में तो हम पंद्रह हज़ार अगली इस न्यूज़ की वजह से जा सकते हैं, जो कि होगी दिसंबर थर्टीन एंड फोर्टीन को fomc की मीटिंग, और सीपीआई डाटा आने वाला है दिसंबर थर्टीन को। तो दिसंबर तेरह और चौदह तारीख जो कि एग्जैक्ट मैच कर रही है अगेन प्रीवियस चार्ट के साथ, मैं मानता हूँ यहाँ पे फिफ्टी बीपीएस अगर rate hike आता है तो यहाँ पे हमें मार्केट ऊपर जाती हुई दिखाई दे सकती है थर्टी फोर्टी फिफ्टी परसेंट, और उसके बाद मार्केट यहाँ से रिकवरी मोड में ही जाएगी। जो भी बॉटम होगा वो मेरे हिसाब से यहाँ पे फाइनल होगा और हमारी क्रिप्टो मार्केट के लिए that will be the final bottom. अभी के लिए बस आपको मैं कहूँगा grid trading is the best option, क्योंकि अगला डेढ़ महीना मैं मार्केट को मानता हूँ मार्केट यूं ऊपर नीचे ऊपर नीचे चलती रहेगी। That is what we can see. और एक और फैक्टर जो कि bitcoin के बॉटम में ऐड ऑन कर सकता है वो है एम टी गॉक्स का। बेशक उसकी अभी तक डेट नहीं आई है, पेमेंट वो कब कर रहे हैं, लेकिन ये फॉर श्योर इसी सीजन के अंदर हो सकता है, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर या दिसंबर मिड तक हमारे को इसकी अनाउंसमेंट मिल जाए, जो कि फाइनल क्रैश के अंदर हेल्प करे और ज़्यादा बॉटम क्रिएट करने का, और पैनिक क्रिएट करने का, और ज़्यादा लिक्विडेशन मार्केट में लाने का। तो उसके ऊपर ज़रूर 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 नज़र रखिएगा। That's it, आज के लिए भाई इतना ही। इन वीडियोस को सेव ज़रूर करके रखना, because जहाँ पे लोगों का बॉटम, अब मैं आपको एक और इंपॉर्टेंट चीज़ बोल देता हूँ, यहाँ पे लोग बहुत सारे बोल रहे हैं अब हमने कहा आपको मार्केट और नीचे जाएगी। If you are telling right now बीस हज़ार आने के बाद मार्केट और नीचे जाएगी, तो people have already lost a big money in this all cycle. हम यहाँ पे bitcoin के अंदर 59,000 पे एग्जिट करने के बाद we were holding our position so strong, जहाँ पे मार्केट फुल्ली बुलिश थी। अभी यहाँ पे जहाँ पे मार्केट पूरी कह रही है कि मार्केट ऊपर जाएगी, ऊपर जाएगी, ऊपर जाएगी, अब मार्केट धीरे धीरे कहना शुरू होगी नीचे जाएगी, नीचे जाएगी, नीचे जाएगी। जो अब एक्शन ले रहे हैं for sure they will be at the least profit. So I will advise you, ऐसा टेक्नोलॉजी को, ऐसा चार्ट्स को, ऐसे इस तरीके से साइकोलॉजी को समझो कि आप बेस्ट एंट्रीज ले पाओ और बेस्ट टाइम एग्जिट ले पाओ। हर बार नहीं हो पाएगा, लेकिन हम बेस्ट के पास तो जाने की कोशिश कर सकते हैं। That is what my aim is with our community. Channel को सपोर्ट करने के लिए सिर्फ लाइक करते रहिएगा, अपने कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करते रहिएगा। और ये जो चार्ट्स है अगर ये एग्जैक्टली सेम मेजर हो गए तो मज़ा आ जाएगा। और I do believe first week of November, second week of November तो हम बॉटम नियरली देखेंगे, या नवंबर और दिसंबर के बीच में हम बॉटम bitcoin का देख सकते हैं बिकॉज ऑफ दीज मीटिंग्स, जो कि है दिसंबर नवंबर टेंथ और मेरे हिसाब से फर्स्ट और सेकंड ऑफ नवंबर fomc की मीटिंग, जहाँ पे rate hike आएगा, और थर्टीन एंड फोर्टीन को जहाँ पे शायद rate hike इक्विवेलेंट की तरफ हो, पचास परसेंट हो, फिफ्टी बी पी एस का हो, जहाँ पे शायद मार्केट को थोड़ी राहत मिले, या हो सकता है ये भी एक डाउनफॉल की तरफ सेवेंटी फाइव बीपीएस का नेक्स्ट हाइक हो, जहाँ पे मार्केट और करेक्ट हो जाए और फाइनल बॉटम शायद दिसंबर थर्टीन फोर्टीन को मिले। But this year at before आप कह सकते हो इस साल के एंड तक हमारे को bitcoin का बॉटम देखने के पूरे पूरे चांस है। Next six months of twenty twenty three can be like जो भी बॉटम बनेगा उससे हम शायद टू एक्स थ्री एक्स शायद ईजी कर जाए in next six month. That is what I am believing right now. Opinion अगर मेरा चेंज होगा तो for sure I will tell you in the next few videos about the sentiments जो भी मार्केट में चल रहे होंगे। वीडियो को लाइक करना मत भूलना। दैट्स इट आज के लिए, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take.